नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। कोर्ट के आदेश के बाद शिक्षक भर्ती में अब त्रिकोणीय लड़ाई। जैसा कि आप जानते हैं, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए बहुत काला समय चल रहा है, क्योंकि लगभग चार वर्ष से कर रहे शिक्षकों को अपनी नियुक्ति या अपनी नौकरी खोने का डर है। और ये डर सिर्फ डर नहीं, हकीकत बनता हुआ दिख रहा है, क्योंकि डबल बेंच से आदेश आ चुका है और सरकार ने साफ कह दिया है कि वो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएगी। तो पहले खबर पढ़ते हैं, फिर बात करेंगे इस पर। ज़रूर बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। सभी मित्रों से एक ही रिक्वेस्ट है कि लास्ट तक वीडियो पूरा देखिएगा, चाहे आप अड़सठ सौ वाले हों, चाहे आप हाई मेरिट वाले हों और चाहे आप लो मेरिट वाले हों। तो परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती पर शुक्रवार को आए हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच के आदेश के बाद से त्रिकोणीय लड़ाई की हालत बन गए हैं। एक पक्ष अनारक्षित वर्ग के उन शिक्षकों का है जो नौकरी कर रहे हैं। वैसे तो बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों ने पिछले ढाई साल में इन प्रभावित शिक्षकों की सूची जारी नहीं की है, लेकिन शुक्रवार को फैसले के बाद अब अनारक्षित वर्ग के शिक्षक एकजुट होने लगे और इनकी ओर से सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका दायर करने की तैयारी भी चल रही है। दूसरा पक्ष है आरक्षित वर्ग के अड़सठ सौ अभ्यर्थियों का, जिनकी सूची प्रदेश सरकार ने विधानसभा चुनाव से ठीक पहले पाँच जनवरी 2022 को जारी की थी। इन अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की सूची हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच दो बार निरस्त कर चुकी है। तेरह मार्च 2023 को सिंगल बेंच ने अड़सठ सौ की सूची तो निरस्त की थी, लेकिन अनारक्षित वर्ग के उन अभ्यर्थियों के समायोजन के लिए नीति बनाने के आदेश दिए थे जो वर्तमान सूची में शामिल हैं और दो साल से कम काम कर रहे हैं, लेकिन पुनरीक्षित सूची जारी होने पर बाहर हो सकते हैं। अब ये अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट में कैविएट दायर करने की तैयारी कर रहे हैं। तीसरा पक्ष आरक्षित वर्ग के उन अभ्यर्थियों का है जो इस भर्ती में उन्नीस हज़ार सीटों पर घोटाले की बात कर रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को 27 परसेंट की जगह मात्र तीन दशमलव आठ छः प्रतिशत तथा अनुसूचित जाति वर्गों को 21 की जगह सोलह दशमलव दो प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। अब स्थिति बहुत ख़राब है। स्थिति सबसे पहले ख़राब तो ये है कि कहीं ना कहीं तो गड़बड़ हुई है, जिसकी वजह से सरकार को बार-बार कहीं ना कहीं बैकलैश देखने को मिल रहा है। सबसे पहले सिंगल बेंच हो और चाहे डबल बेंच हो, ये मामला बार-बार उठता था और सरकार की कितनी अच्छी पैरवी डबल बेंच में रही ये भी आप जानते हैं। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये आती है कि सरकार क्यों इस पर कोई स्टेप नहीं ले पा रही है। उसके पीछे रीज़न ये है कि जो पिछला लोकसभा चुनाव बीता उसमें सरकार को उत्तर प्रदेश में खासकर बहुत लंबा एक नुकसान देखने को मिला है, जिसके बाद सरकार किसी भी हाल में ऐसा स्टेप या ऐसा कोई भी कार्य करने के मूड में नहीं है जिससे एक वर्ग जो कहा गया था जिसने वोट नहीं दिया वो और नाराज़ हो जाए। अब बात आती है कि अगर ये अड़सठ सौ लोगों को सूची में एंटर किया जाता है तो क्या होगा। जैसा कि आपको पता है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में पद उनहत्तर हज़ार ही हैं, उससे ज़्यादा के पद हैं नहीं। अब अगर ये अड़सठ सौ लोग अंदर आते हैं तो अड़सठ सौ लोग बाहर भी होंगे। अब ये अड़सठ सौ लोग कौन से बाहर होंगे, सबसे पहली बात तो ये करते हैं। तो देखिए, ओवरलैपिंग एक ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर कई बार लोगों के बीच में संग्राम हुए हैं, कोर्ट में मामला गया है। लेकिन ओवरलैपिंग ये होता है कि जो S C S T O B Cs ज़्यादा नंबर लाते हैं, मतलब जनरल कैटेगरी के बराबर नंबर लाते हैं, उनको उनके वर्ग से उठाकर जनरल मान के जनरल पदों पर नियुक्त किया जाता है। और जो कम मेरिट के बच्चे होते हैं वो अपने ओबीसी वर्ग में जाते हैं, एससी वर्ग में जाते हैं और एसटी वर्ग में जाते हैं। लेकिन अगर इन्हीं तीनों वर्ग के कोई बच्चे जनरल के बराबर नंबर लाते हैं तो वो सीधे उठकर जनरल की पोस्ट पर नियुक्ति पा जाते हैं, जिसको लेकर जनरल के जो पचास परसेंट का एक आरक्षण कहा जाता है वो पचास परसेंट ना रहकर डिपेंड करता है कि भर्ती में कितने प्रकार के बच्चे और कितने बच्चे जनरल की सीट्स पर आए। अब ये अड़सठ सौ जो ओबीसी के बच्चे हैं जो उठकर अगर आएंगे तो ये सत्य बात है कि जनरल के करीब अड़सठ सौ बच्चे बाहर हो जाएंगे। लेकिन क्या केवल जनरल वालों के लिए ही समस्या है? तो बिल्कुल भी नहीं। ध्यान से समझिएगा कि जब ये अड़सठ सौ लोग अंदर बाहर होंगे तो ये मान के चलिए ऐसे बच्चे एंटर कर जाएंगे जो दूसरे ज़िलों के हैं। मान के चलते हैं मोटी मोटी बात कि किसी व्यक्ति को अगर मेरठ से हटाया गया, क्योंकि वो लो मेरिट का जनरल बंदा था, उसको हटाकर उसकी जगह कोई एक ओबीसी बच्चे को नियुक्ति दी जाती है, लेकिन वो व्यक्ति मेरठ का ही नहीं, वो व्यक्ति मान के चलते हैं कि बनारस का है। अब क्या वो बनारस का बंदा बच्चा मेरठ जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। तो एक अगली मांग ये उठेगी कि भाई अब जिला आवंटन भी फिर से करिए, तो जो मेरिट लिस्ट बदलेगी उसके हिसाब से फिर से नए जिले जिला आवंटन होंगे। और ये आप 99% मान के चलिए कि सब तो नहीं, लेकिन फिर भी कम से कम 20 से 30 परसेंट बच्चे ऐसे होंगे जिनका जो आवंटन होने के बाद जिला बदलेगा, जिला बदलेगा, ब्लॉक बदलेगा, विद्यालय बदलेगा, सब कुछ बदल जाएगा। क्योंकि अगर लिस्ट ज़ीरो से बनी तो मान के चलिए सभी कुछ ज़ीरो से बनेगा। अब जब इतना बड़ा बवाल होगा तो सबसे एक रिक्वेस्ट है कि जैसा कि आपको पता है कि आपके कुछ साथी, जो कि नाम किसी का भी नहीं लूँगा, जो सुप्रीम कोर्ट जाने की बात कर रहे हैं, अब तो 22 तारीख को धरने का भी एक तिथि घोषित कर दी गई है। इन सब में सबको बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए, क्योंकि कुछ को नौकरी बचानी है, कुछ को जिला बचाना है और कुछ को ब्लॉक बचाना है, तो कुछ को अपना विद्यालय बचाना है। क्यों? बेसिक एक ज़िले की नौकरी है, ये भी आप सब जानते हैं, और ज़्यादातर बच्चे इस नौकरी में इस वजह से ही आते हैं क्योंकि उनको अपना घर पर रहने का मौका भी मिलता है। अगर आप उनको ये चीज़ से दूर कर देंगे तो उनके लिए ये नौकरी किसी भी कार्य की नहीं रह जाएगी।
वरना बच्चे सेंट्रल में जाके नौकरी क्यों ना करते। तो जब आपके संग बदलाव हो सकते हैं, चाहे नौकरी जाने का हो और चाहे विद्यालय और जिला जाने का हो, तो सबको सहयोग करना चाहिए, चाहे सुप्रीम कोर्ट जाने की बात हो और चाहे धरने की बात हो। बढ़ चढ़ कर सबको उसमें भाग लेना चाहिए और इस अपनी जो पूरी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जो सूची है उसको बचाने का प्रयास किया जाना चाहिए। अब मामला गड़बड़ कहाँ है तो ये भी सुन लीजिए। तो आरक्षण का मामला गड़बड़ है। सरकार का कहना पहले ये था कि डबल आरक्षण किसी को भी नहीं मिलेगा, जो साठ पैंसठ पर आरक्षण ले चुका है उसको मेरिट लिस्ट नहीं मिलेगा। ये बात सिंगल बेंच में तो प्रूफ हो गई थी, लेकिन डबल बेंच में ये प्रूफ नहीं हो पाई और इसको अब सरकार आगे ले नहीं जाएगी क्योंकि वो ओबीसी वर्ग या जो पिछड़ा वर्ग है उसके खिलाफ नहीं जाना चाहते हैं। तो मान के चलिए अब होने वाला ये है कि 6800 लोग अंदर बाहर होंगे, जिला कईयों का बदलेगा। इसलिए सब संगठित होइए, ये मत सोच चलिए कि आपके नंबर ज़्यादा हैं, आपका गुणांक ज़्यादा है तो आप बिल्कुल सेफ़ हैं। सेफ़ होंगे नौकरी से, लेकिन अपने घर से सेफ़ नहीं होंगे। जिला आपका बदल जाएगा और जो ज़िंदगी अभी आसान है, घर से आना घर से जाना, वो घर के बाहर रहेंगे, खाना पीना बर्तन और कपड़े भी स्वयं धोएंगे। इसीलिए सब लोग संगठित होइए, इस चयन सूची को बचाने का प्रयास करिए, सरकार से मिलिए, क्योंकि आप देखते हैं जो प्रेस नोट आया था उसमें कहा गया था किसी भी युवा के संग गलत नहीं होगा, तो इसका अर्थ क्या है ये जानना ज़रूरी है। क्या आप किसी प्रकार से सबको नौकरी दे रहे हैं या आपके पास कोई और एक नया तिकड़म है? उसको समझने के लिए सरकार के जो अधिकारी हैं, जो सरकार के जो नेता हैं, आपके विधायक हैं, मंत्री हैं या मुख्यमंत्री हैं, सबसे मिलने का प्रयास करिए। किसी के साथ अन्याय ना हो इसका ध्यान रखा जाए। चाहे जो बाहर थे बेचारे उनको तो ज़रूर नौकरी मिलनी चाहिए और जो लगे हुए हैं उनका भी घर ना टूटे, इसका भी ध्यान रखना चाहिए। तो सभी लोग संगठित होने का समय फिर से आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट में लड़ाई होगी, सरकार से लड़ाई होगी और मांग सिर्फ एक होगी, किसी का अन्याय ना हो, किसी के संग गलत ना हो। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।